तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Nitho drive pro V sixteen gaming wheel का, जो कि आपका कुछ ऐसा दिखता है। और ये जो है अमेज़ोन से मैंने लिया था, और जब अमेज़ोन से मैंने लिया था तो ये करीब मुझे छः हज़ार आठ सौ या सात सौ रुपये का मिला था। हालांकि इसके प्राइस जो बॉक्स पे प्राइस है वो आठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कि लगभग नौ हज़ार रुपये। बट अभी ये जो अमेज़ोन पे है ये भी आपको नौ हज़ार पाँच सौ या नौ हज़ार के आसपास मिल रहा है। पता नहीं उन्होंने प्राइस क्यों बढ़ा दिया है, बट I think sale में आपको छः से सात हज़ार रुपये के आसपास आराम से मिल जाएगा, या सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास। Gaming wheel अगर आप कोई भी ख़रीदना चाहो तो यार इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि कोई भी gaming wheel लो बट आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको आ, महंगा वाला लेना चाहिए या फिर आपको मिड रेंज gaming wheel से भी काम आपका चल जाएगा। तो शुरू करते हैं बिना डिले के। प्ले हार्ड लिखा हुआ है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको फुट पैडल्स मिल जाते हैं, और उसके बाद ये आपका gaming wheel है। अब इसको खोल के दिखाएंगे। और ये दो लॉकिंग मैकेनिज्म मिल जाते हैं जिससे आप gaming wheel को अपनी टेबल से लॉक कर सकते हो, और ये एक केबल मिल जाती है। तो गाइस बॉक्स के अंदर आ, निकालने के बाद आ, ये सभी चीज़ें कुछ ऐसी दिखती हैं। ये लॉकिंग मैकेनिज्म है, ये पैडल हैं। पैडल में दो हैं, एक रेस के लिए एक ब्रेक के लिए, यानी कि ये रिवर्स के लिए है और ये आगे फॉरवर्ड चलाने के लिए गाड़ी को। और ये जो है ये आपका gaming wheel है। Gaming wheel काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है मुझे। तो दोस्तों बात करूँ व्हील की, तो व्हील के अंदर आपको कुछ ऐसा सामने से देखने को मिलता है, और यहाँ पे शाइनी फिनिश है, और जो टेक्सचर है वो भी काफ़ी अच्छा है, मतलब पूरा आपको गाड़ी वाला फील देगा ये। और यहाँ पर काफ़ी सारे बटन हैं। बेसिकली जो आपके कंट्रोलर में बटन होते हैं वो सारे बटन आपको यहाँ दिए हुए हैं। जो चार जो बटन होते हैं एक्स वाई ए बी, वो आपको ये बटन दिए हुए हैं। बाकी L one L two R R B L B वो बटन आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। यहाँ पर आपको एक गियर भी दिया हुआ है, बट ये जो गियर है ये सिर्फ आपका आगे जाता है, पीछे जाता है और थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जाता है। तो कुछ ऐसा आपका ये है। यहाँ पर दो आपको गियर चेंज करने के लिए भी दिए हुए हैं। ओवरऑल मेरे को व्हील काफ़ी अच्छा लगा, बट इस व्हील की क्या बात है, ये क्या अलग बनाता है इसको जो हमारा लॉजिटेक वाला व्हील है उससे, कि ये जो व्हील है ये खाली आपका इतना ही घूमता है। ये वैसे तो इसमें भी थोड़ा फोर्स फीडबैक है और काफ़ी अच्छा है ये। बेसिकली अगर आप ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहते हो या अगर आप हार्डकोर रेसिंग सिमुलेशन के फ़ैन नहीं हो तो फिर ये आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। बस आप इंजॉय करना चाहते हो स्टीयरिंग व्हील को, आप ज़्यादा वो नहीं करना चाहते हो और आपका बजट भी लो है, तो उसके हिसाब से ये बहुत ही बेस्ट है। बाकी अभी इसको सेटअप भी करके दिखाऊंगा आपको कि सेटअप कैसे करना है।
तो दोस्तों अब मैंने व्हील को उल्टा कर लिया है। यहाँ पर ये जो है आपको सक्शन कप दिए हुए हैं जो कि आपके टेबल से चिपक जाते हैं ताकि गेम जो व्हील है आपका वो हिले ना। प्लस ये जो पैडल के आपके पास ये दिए हुए हैं, पैडल का तार जो है वो आपका व्हील से अटैच होगा। व्हील के पीछे आपको यहाँ पर यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ पर ये कुछ ऐसे कनेक्ट हो जाएगा, ये लग चुका है, तो ये यहाँ पर ऐसे कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो है तो ये आपका लॉकिंग मैकेनिज्म है। तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से ऐसे खोल लेना है। खोलने के बाद ये जो है ये यहाँ पर पीछे ऐसे जाके सेट हो जाएगा, ऐसे जाके ये देखिए ये सेट हो चुका है। अभी जो दूसरा वाला इसके साथ भी यही कर लेंगे, ऐसे करके ये वाली साइड बाहर की तरफ होगी और ये ऐसे करके आपका सेट हो जाएगा। उसके बाद करना क्या है, उसके बाद आपको गेम व्हील को उठा लेना है। व्हील को उठाने के बाद जैसे ये टेबल है आपके, ये टेबल इसको ऐसे अंदर डाल देना है। और अगर ये पूरा नहीं आ पाता है तो और खोल लेना है आपको नीचे से, और ऐसे करके सक्शन कप पकड़ लेते हैं कई बार इसको, तो है ना आपको हाथ से हल्का सा कप को उठा लेना है पीछे से, और ये ऐसे करके इसको पूरा अंदर डाल देना है। अब ये जो यहाँ पर सक्शन कप है ये आपका इसको ऐसे पकड़ लेगा यहाँ से, और यहाँ से आपको नीचे से यहाँ पे टाइट कर देना है। बहुत सिंपल है इसको कनेक्ट करना। तो दोस्तों अब ये काफ़ी स्टेडी हो गया है, आप देख सकते हो कि हिल नहीं रहा है बिल्कुल भी। बेसिकली जब आप खेलोगे तेज से आप इसको रोटेट करोगे तो हिलना नहीं चाहिए। और इसको सेटअप बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। बस ये जो आपका जो वी पैडल्स हैं, पैडल में से एक तार निकल रहा है, उसको आपको यहाँ साइड में यहाँ जोड़ देना है यहाँ पर। और निकालना भी काफ़ी सिंपल है, ऐसे निकल आता है और ऐसे ये यहाँ पर लग जाता है। उसके बाद ये जो आपका यूएसबी पोर्ट है, इसको आपको अपने पीसी में कनेक्ट करना है और कहीं से कोई इसको पावर देने की ज़रूरत नहीं है और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी पीसी से भी इसको कनेक्ट करके दिखाऊंगा मैं आपको। गाइज मैंने इसको कनेक्ट तो कर लिया है और ये देखिए यहाँ पर लाइट लाइट भी जलने लग गई है, जिससे पता लग गया है कि ये कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे सेंसिटिविटी का है कि आप लो, मिड और हाई सेंसिटिविटी कर सकते हो। और अभी मैंने फोर्जा स्टार्ट करा है, थोड़ा सा यहाँ पे मैसी सेटअप है, मुझे माफ़ करना, जगह थोड़ी कम है इस वजह से, बट अभी मैं आपको खेल के दिखाता हूँ कि कैसा लगेगा फोर्जा इसके अंदर। तो गेम मेरा स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। अब जैसा कि मैं यहाँ पर रेस देता हूँ हल्के से तो गाड़ी आगे चलने लग जाती है। और मैं आपको एक साथ दिखाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा मेरा बैलेंस बिगड़ गया।
ऐसे करके ये देखिए, तो अभी यहाँ से रिवर्स कर रहा हूँ तो गाड़ी रिवर्स हो गई है। बेसिकली यार ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहता है। ऐसा नहीं है कि आपको फील होगा बुरा नहीं लगेगा, आपको अच्छा लगेगा। और वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से देखा जाए ना, मेरा मानना ये है यार चीज़ों को अक्सर ना वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से देखना चाहिए। तो यार वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से काफ़ी अच्छा है ये। और यार अगर मान लो आपको मेरे हिसाब से 9000 तो थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस है इसके लिए, बट अगर आपको इसका जो प्राइस है वो आपको साढ़े सात हज़ार तक का भी मिलता है या सात हज़ार रुपये तक का, सात साढ़े सात हज़ार रुपये में काफ़ी अच्छी डील है ये। और बिल्कुल अच्छा लगता है इससे खेलने में। ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई आपको लगेगा कि यार मैंने लॉजिटेक का व्हील नहीं लिया तो मैंने गलत करा। हाँ, अगर जैसे आपको सिमुलेशन गेम्स का बहुत ही ज़्यादा शौक है, आप बहुत ज़्यादा अच्छे से खेलते हो सिमुलेशन गेम्स या बहुत पसंद करते हो सिमुलेशन गेम को, बिल्कुल एक एक चीज़ बारीकी से नोटिस करना चाहते हो, तो तो आप यार लॉजिटेक वगैरह के व्हील या थ्रस्ट मास्टर के लिए जा सकते हो। बट अगर आप कैजुअल गेमिंग करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से आपको वो उसमें पैसे वेस्ट नहीं करने चाहिए। मुझे लगता है आपको इसी को लेना चाहिए। बाकी अपना अपना ओपिनियन है, जिसको जो ठीक लगे वो वो कर सकता है। और मेरे को तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। हाँ, बस एक मेरे को जो थोड़ा इसका डिमेरिट लगता है वो यही है कि 180 डिग्री टर्न होता है। अगर ये 180 डिग्री से ज़्यादा टर्न हो जाता तो काफ़ी अच्छा रहता। हालांकि यार सब चीज़ आपको नहीं मिल सकती। ओवरऑल मैं बोलूँगा कि यार मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है ये व्हील, और आपको भी अगर मौका मिले तो लेना चाहिए। मैं लिंक एक बार फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से इसे ले सकते हो। और कोई भी क्वेरी वगैरह हो तो मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आपका ये अलग अलग गेमों में चल जाता है, जैसे कि Forza Horizon 4, GTA 5, जितने भी रेसिंग गेम्स हैं आई थिंक ये सबको सपोर्ट करता है। मैंने तो पीसी वाला वर्जन लिया था, ये शायद PS4 और Xbox के लिए भी आता है। और इसका एक और लोअर वाला वर्जन भी आता है जिसमें ये जो gear है वो नहीं होता, बाकी सभी चीज़ें सेम होती हैं। तो अगर आपका बजट थोड़ा और टाइट है, वो करीब पाँच से पाँच हज़ार के आसपास आता है, तो आप वो वाला ले सकते हो। और दोस्तों अभी तो मैंने इसमें ऑटोमेटिक ड्राइव कर रखा है, तो बस मुझे रिवर्स और फॉरवर्ड करने का ऑप्शन मिलता है, यानी गाड़ी आगे करने का और पीछे करने का और स्टीयर करने का। बट अगर आप इसमें ऑटोमेटिक की जगह मैनुअल कर लेते हो तो gear चेंज आप इससे कर सकते हो, इससे आप gear डाउन कर सकते हो, और ये जो साइड वाला बटन है इससे आप gear अप कर सकते हो। बस आपको अपने गेम में जाकर सेटिंग्स को चेंज करना होगा और हो जाएगा। वैसे और अगर आप चाहते हो कि मैं इससे रिलेटेड गेम प्ले वीडियोज़ बनाऊँ या और कोई वीडियोज़ बनाऊँ तो आप मुझे बता सकते हो। और यार हाँ, तो अगर वीडियो पसंद आई तो यार प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। And the most important thing is always respect mother nature.